आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। निम्न फलनों का x के सापेक्ष समाकलन कीजिए। हमें फलन दिया है शून्य, ठीक है, इसका हमें x के सापेक्ष समाकलन करना है। तो देखिए, सबसे पहले तो हम मान लेते हैं, माना ये जो समाकलन है इसका वो i के बराबर होगा, यानी i बराबर समाकलन ज़ीरो, और क्योंकि हमें x के सापेक्ष करना है इसलिए हम यहाँ पे dx लिखेंगे, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, समाकलन, ठीक है, ज़ीरो को मैं लिख सकता हूँ ज़ीरो गुणा में एक डी एक्स, ठीक है, ज़ीरो गुणा में क्या लिख सकता हूँ, एक डी एक्स। अब ये जो ज़ीरो है ये बाहर ले लेंगे, ठीक है, क्योंकि ये एक नियतांक है तो इसको मैंने बाहर ले लिया, और समाकलन के अंदर क्या रह जाएगा, सिर्फ एक डी एक्स रह जाएगा, ठीक है। और हमें पता है कि क्योंकि हम इसका x के सापेक्ष कर रहे हैं समाकलन, तो मैं एक को क्या लिख सकता हूँ भाई, ज़ीरो, एक को मैं लिख सकता हूँ x की घात ज़ीरो, ठीक है, और डी एक्स। अब हमें पता है कि जो x की घात n का समाकलन होता है वो क्या होता है, वो होता है x की घात n प्लस एक और बटे में n प्लस एक, है ना। तो यहाँ से ये हमारा क्या हो जाएगा, ज़ीरो गुणा में x की घात कितना हो जाएगा, ज़ीरो प्लस एक और बटे में ज़ीरो प्लस एक, ये हो जाएगा। और क्या आएगा, जब भी समाकलन होता है तो प्लस का c आता है, यानी कि समाकलन स्थिरांक आता है, तो वो भी आएगा। अब ये ज़ीरो गुणा में क्या हो जाएगा, x आएगा सिर्फ और प्लस का c, ठीक है। तो i का मान ये आ गया। अब i बराबर क्या हो जाएगा, जब ज़ीरो की x में गुणा होगी तो वो तो ज़ीरो हो जाएगा और प्लस का क्या आएगा, c आएगा। इसका मतलब जब हम ज़ीरो का समाकलन करते हैं तो क्या आता है, एक c आता है, यानी कि समाकलन स्थिरांक आता है, ठीक है। यही हमारा क्या है, उत्तर है। यहाँ पे आप लिख सकते हैं जहाँ c जो है क्या है, समाकलन स्थिरांक है, समाकलन स्थिरांक है, ठीक है। तो यही हमारे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।